नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं सृष्टि राय। पंजाब में दो हज़ार बाईस में पीएम मोदी की सुरक्षा में चूक का मामला एक बार फिर गर्मा गया है। जिम्मेदारी अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई में हुई देरी पर गृह मंत्रालय ने नाराजगी जताई है और राज्य सरकार से इस मामले पर रिपोर्ट तलब की है। इसके साथ ही गृह सचिव ने इस मुद्दे को लेकर मुख्य सचिव से बात की है। जल्द लापरवाह अधिकारियों के खिलाफ मामले में चार्जशीट दाखिल हो सकती है। देखिए रिपोर्ट।
पिछले साल जनवरी में प्रधानमंत्री मोदी की पंजाब यात्रा के दौरान सुरक्षा में चूक का मामला सामने आया था। इसके बाद प्रधानमंत्री मोदी को वापस एयरपोर्ट लौटना पड़ा था। पीएम मोदी की सुरक्षा में हुई चूक के लिए जिम्मेदार अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई में हो रही देरी से नाराज केंद्र ने राज्य सरकार से कार्रवाई की रिपोर्ट मांगी है। गृह सचिव ने इस मुद्दे को लेकर मुख्य सचिव से बात की है। जिम्मेदार अधिकारियों के खिलाफ इसी महीने अब चार्जशीट फाइल हो सकती है। बता दें कि पीएम मोदी की सुरक्षा में हुई चूक के मामले की जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट ने पांच सदस्यों की एक कमेटी गठित की थी, जिसकी अगुवाई रिटायर्ड जस्टिस इंदु मल्होत्रा ने की थी। छह महीने पहले जांच कमेटी ने अपनी रिपोर्ट पेश की थी, जिसमें राज्य के तत्कालीन मुख्य सचिव अनिरुद्ध तिवारी, पुलिस प्रमुख एस चट्टोपाध्याय और अन्य शीर्ष अधिकारियों को चूक के लिए जिम्मेदार ठहराया गया था। इसके बाद इस हफ्ते की शुरुआत में केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने पंजाब के मुख्य सचिव विजय कुमार जंजुआ से कार्रवाई की रिपोर्ट जमा करने को कहा था। इसमें राज्य सरकार के दोषी अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई में देरी का भी जिक्र किया गया। रिपोर्ट में पंजाब पुलिस के अधिकारियों पर लापरवाह रवैये का आरोप लगाया गया और इस घटना को योजना और तालमेल में भारी विफलता के रूप में संदर्भित किया गया था। जिस समय ये घटना हुई तब पंजाब में कांग्रेस के नेतृत्व वाली चरणजीत सिंह चन्नी की सरकार थी। दरअसल पाँच जनवरी दो हज़ार बाईस को पीएम मोदी पंजाब के दौरे पर गए थे। जब वो भटिंडा हवाई अड्डे से हुसैनीवाला जाने के लिए सड़क मार्ग से यात्रा कर रहे थे तो उनका काफिला एक फ्लाईओवर पर आधे घंटे तक फंसा रहा। गृह मंत्रालय ने तब बताया था कि पीएम मोदी के कार्यक्रम और दौरे के बारे में पंजाब सरकार को पहले ही बता दिया गया था। ऐसे में नियमों के मुताबिक राज्य को सुरक्षा के साथ साथ आकस्मिक योजना तैयार करने की जरूरत थी। साथ ही आकस्मिक प्लान को देखते हुए पंजाब सरकार को सड़क मार्ग पर अतिरिक्त सुरक्षा तैनाती करनी थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इस सुरक्षा चूक के बाद काफिले के भटिंडा एयरपोर्ट पर लौटने का फैसला किया गया।
पीएम की सुरक्षा में चूक के मामले में कार्रवाई में हो रही देरी को लेकर गृह मंत्रालय गुस्से में है। जांच रिपोर्ट जल्द मांग रही है, जिससे जिम्मेदार अधिकारियों पर जल्द बड़ी कार्रवाई हो सकती है, क्योंकि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट की गठित पांच सदस्यीय कमेटी ने भी अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। इस खबर में बस इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Capital TV के साथ। नमस्कार।